उदाहरण 11 इन प्रश्नों के मान ज्ञात कीजिए। पहला 27 की घात दो बटा तीन।
संख्या सत्ताईस का घात दो बटा तीन का मान हमें ज्ञात करना है। सबसे पहले हम सत्ताईस कोष्टक में लिखे और दो बटा तीन के घात को हम लिखेंगे दो गुणित एक बटा तीन। अब हम सत्ताईस का घात दो गुणित एक बटा तीन में दो को कोष्टक के अंदर ले लेंगे तो ये हो जाएगा सत्ताईस का घात दो और कोष्टक के बाहर हम लिखेंगे घात में एक बटा तीन। चूँकि नियम में हमने घातांक में देखा है कि ए का घात m का घात n बराबर ए का घात m गुणित n होता है, तो हमने यहाँ पे इसको विपरीत लगाया है कि ए का घात m गुणित n को हमने ए का घात m का घात n, इस तो हमने इस m को कोष्टक के अंदर लिया है। इस नियम से, घातांक के इस नियम से हमने दो को कोष्टक के अंदर लिखा। अब हम 27 के घात दो को 27 गुणित 27 लिख सकते हैं और इसका घात एक बटा तीन है। यहाँ पे हम 27 का गुणनखंड जब करेंगे तो हमें 27 को तीन गुणित तीन गुणित तीन हम लिख सकते हैं, क्योंकि तीन तिया नौ और नौ तिया सत्ताईस, तो सत्ताईस के बदले हमने लिखा तीन गुणित तीन गुणित तीन। पुनः सत्ताईस के लिए हम तीन गुणित तीन गुणित तीन लिखेंगे। अब ये कोष्टक हमारा बंद है और इसके बाद हमारे पास घात में है एक बटा तीन, तो हमारे पास तीन जो है कुल एक दो तीन चार पाँच छः, घात के रूप में हम तीन का घात छः लिखेंगे। कोष्टक के बाहर हमारे पास घात में एक बटा तीन है। अब कहीं हम आ, इसमें नियम लगाएंगे, जब घात का गुणा होगा तो तीन का घात छः गुणित कोष्टक खोलेंगे तो घात आपस में गुणा होंगी। नियम हमने लगाया है पुनः ए का घात m का घात n बराबर ए का घात m गुणित n। तब यहाँ पे हमारे पास छः अंश में है गुणित एक बटा तीन, यहाँ तीन हर में है, तो यहाँ पे हम इसको काट सकते हैं, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तो हमें क्या प्राप्त हुआ, तीन का घात दो।
बराबर तीन का घात दो बराबर तीन गुणित तीन बराबर नौ। यह उदाहरण का हल होगा।
दूसरा, बत्तीस बटा दो सौ तिरालीस की घात चार बटा पाँच।
हमें बत्तीस बटा दो सौ तिरालीस का घात चार बटा पाँच का मान ज्ञात करना है। इसके लिए हम सबसे पहले बत्तीस बटा दो सौ तिरालीस, यहाँ पे घात चार बटा पाँच को हम चार गुणित एक बटा पाँच लिखेंगे, बराबर बत्तीस बटा दो सौ तिरालीस का घात चार, और इसे हम बड़े कोष्टक के बाहर में एक बटा पाँच लिखेंगे। यहाँ पे हमने घातांक का नियम लगाया है, ए का घात एम का घात एन बराबर ए का घात एम गुणित एन। इसको हमने उल्टी दिशा में प्रयोग किया है, बराबर। अब हम 32 को लिख सकते हैं दो का घात पाँच और दो सौ तिरालीस का जब हम गुणनखंड करेंगे तो हमें प्राप्त होगा तीन का घात पाँच का घात चार है और बड़े कोष्टक के बाहर हमारे पास घात के रूप में एक बटा पाँच है, बराबर। जब हम छोटे कोष्टक को खोलेंगे तो यह जो घात है चार, वो अंश और हर के घात से गुणा होंगी, तो हमें प्राप्त होगा दो का घात पाँच गुणित चार बटा तीन का घात पाँच गुणित चार, और बड़े कोष्टक के बाहर में हमारे पास घात में एक बटा पाँच है। हमने यहाँ पे घातांक का नियम ए बटा बी का घात एम बराबर ए का घात एम बटा बी का घात एम का प्रयोग किया है। इसके आगे हम इसे अगले पृष्ठ में देखते हैं। हमें प्राप्त हुआ था दो का घात पाँच गुणित चार बटा तीन का घात पाँच गुणित चार का घात हमारे पास है एक बटा पाँच। इसे हम लिखेंगे दो का घात पाँच गुणित चार, ये हो गया हमारा बीस बटा तीन का घात पाँच चौक बीस का घात है हमारे पास एक बटा पाँच। अब हम जब कोष्टक को खोलेंगे तो हमारा जो घात एक बटा पाँच है वो अंश के घात से भी गुणा होगा और हर के भी घात से गुणा होगा। तब यहाँ पे हमारे पास प्राप्त होगा दो का घात बीस गुणित एक बटा पाँच बटा तीन का घात बीस गुणित एक बटा पाँच। हमने यहाँ पे घातांक का नियम ए बटा बी का घात एम, जिसे हम भाग का नियम भी कहते हैं, ए का घात एम बटा बी का घात एम के रूप में लिया, बराबर दो के घात में बीस गुणित एक बटा पाँच में यहाँ पे पाँच एकम पाँच, पाँच चौक बीस कटेगा तो हमें प्राप्त होगा दो का घात चार बटा तीन का घात पाँच एकम पाँच, पाँच चौक बीस, तो हमें तीन का घात चार मिलेगा। अब हम दो का घात चार को दो गुणित दो गुणित दो गुणित दो बटा तीन का घात चार को तीन गुणित तीन गुणित तीन गुणित तीन के रूप में लिखेंगे। अब दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह बटा तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी, तो हमें सोलह बटा इक्यासी प्राप्त हुआ। यह उदाहरण का हल होगा।